दो गण गण घन होगा भाई। दो घनों के आयतनों का अनुपात, घनों के आयतनों का अनुपात दिया हुआ है तो उनके पृष्ठ क्षेत्रफलों का अनुपात निकालना है। घन घन का आयतन का सूत्र क्या होता है? वो होता है भुजा क्यूब। अच्छा यहाँ एक ठो का आयतन है एक, दूसरे का है सत्ताईस, तो एक बड़ा है एक छोटा है, एक छोटा है एक बड़ा है। छोटा वाले को हम छोटा ए से दर्शाएँगे, छोटा भुजा है ए क्यूब, ये छोटे वाले घन का आयतन हो गया, और इसको हम बड़ा घन को बड़ा ए से दर्शा देते हैं, कोई दिक्कत? तो ए क्यूब बटा ए क्यूब, ये छोटे वाले घन का आयतन बटा बड़े वाले घन का आयतन बराबर यहाँ दिया हुआ है एक बटा सत्ताईस, एक अनुपात सत्ताईस दिया हुआ है। इसका हम पावर हटा देंगे तो क्या बच जाएगा, ए बटा ए बच जाएगा। इसका पावर में तीन है, पावर तीन हटाएँगे तो इधर में एस करने में एक बटा सत्ताईस हो जाता है। हम इसके अंदर देखें कि यहाँ तीन ठो एक है तो एक ठो एक बाहर, और सत्ताईस में तीन ठो तीन है, तीन ठो तीन, तीन गुना तीन गुना तीन, तीन ठो तीन है, तीन तीन नौ, नौ तीन सत्ताईस, तो एक ठो तीन बाहर हो जाएगा। हम्म यानी ए बटा ए जो निकला एक बटा तीन निकला। हमें क्या चाहिए, पृष्ठीय क्षेत्रफलों का अनुपात चाहिए, इसको हम क्षेत्रफल में बदल देंगे। घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, छह ए स्क्वायर। प्रथम हम इसको अगर ए स्क्वायर बटा ए स्क्वायर कर देंगे तो कोई दिक्कत, मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं है, है ना। ए स्क्वायर बटा ए स्क्वायर करने का मतलब है इधर भी हमें क्या करना पड़ेगा, वर्ग करना पड़ेगा, यानी एक पर स्क्वायर बटा तीन पर स्क्वायर भी करना पड़ेगा। हम्म अब क्या हो जाएगा, अब इसको यदि हम यहाँ, अच्छा यहाँ देखो एक पर स्क्वायर का मतलब एक ही हुआ और तीन पर स्क्वायर का मतलब नौ हो गया, यानी ए स्क्वायर बटा ए स्क्वायर बराबर हो गया एक बटा नौ। हमें घन का पृष्ठ क्षेत्रफल का अनुपात निकालना है, इसको अगर छह से गुना कर देंगे, नीचे इसको भी छह से गुना, ऊपर भी छह नीचे भी छह डाल दिए, कोई दिक्कत? तो छह छह कैंसिल हो गया, तो ए स्क्वायर बटा ए स्क्वायर ही बचा। छह ए स्क्वायर है ये छोटे वाले घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल, और छह ए स्क्वायर ये है बड़े वाले घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल। दोनों घनों के पृष्ठीय क्षेत्रफलों का जो अनुपात आया वो क्या है, एक अनुपात नौ आया। एक बटा नौ का मतलब एक अनुपात नौ, ऑप्शन नंबर सी।